चलिए नमस्कार दोस्तों, वर्ग तीन के लिए नेक्स्ट क्लास आपकी, जिसमें हम उद्योग धंधों की बात करेंगे। आपके सिलेबस के अंदर उद्योग और उनसे संबंधित चीजें दे रखी हैं कि भारत में कौन-कौन से उद्योग प्रसिद्ध हैं और कहां-कहां पर ये उद्योग आपके आते हैं। तो पर्यावरण अध्ययन को हम कंप्लीट कर रहे हैं और पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत 30 आउट ऑफ 30 की हम तैयारी करने वाले हैं। 30 में से 30 नंबर पर्यावरण अध्ययन के अंदर वर्ग तीन पात्रता परीक्षा के अंदर आप कैसे ला सकते हैं, उसकी संपूर्ण तैयारी मेरे द्वारा यहाँ पे करवाई जा रही है। आपने मेरे पुराने लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप जरूर देखें, प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप मेरे चैनल पे जाएंगे तो आपको प्लेलिस्ट मिलेगा। सबसे ऊपर वर्ग तीन का जो पर्यावरण सिलेबस है उसको हम लगातार कंप्लीट करते जा रहे हैं, तो आप उसको जरूर जाके देख सकते हैं। अभी तक आठ क्लासेस मैंने वर्ग तीन के लिए ली हैं, ये मेरे नौवें क्रम की क्लास है। सिलेबस के अकॉर्डिंग एक के बाद एक लेक्चर मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। जो भी सिलेबस में आपका मेंशन है वो सारी की सारी संपूर्ण तैयारी हमारे द्वारा फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यूट्यूब पे करवाई जा रही है। पर्यावरण अध्ययन के बाद हम सीडीपी को शुरू करेंगे, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड pedagogy को शुरू करेंगे, तो उसके अंतर्गत भी मेरे द्वारा आपको सारी की सारी वीडियोस प्रोवाइड करवाई जाएगी। आप निश्चिंत रहिए, आप बस चैनल पे बने रहिए और एक एक करके चीजों को समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, आज हम बात करेंगे भारत में उद्योग धंधों की। तो सबसे पहले उद्योग जो है भारत के अंदर कहाँ से शुरू होते हैं और आजादी के बाद किस प्रकार से हमने उद्योग धंधों को शुरू किया। जब हम उद्योग क्षेत्र की बात करते हैं तो सामान्यतः उद्योग क्षेत्र से हमारा मतलब होता है कि ऐसे चीजें हमारे यहाँ पे जो कहीं ना कहीं रोजगार को प्रदान करती है। ठीक है, तो उद्योगों से तात्पर्य ऐसी उच्च आर्थिक क्रियाओं से होता है जिनका उत्पादन एवं संवर्धन होता है। यानी कि उद्योगों के अंदर कोई ना कोई चीज बन रही होती है और उसका संवर्धन हो रहा होता है। जैसे कि मान लीजिए ऑटोमोबाइल सेक्टर, तो वहां पे कार वगैरह का निर्माण होता है, लोगों को रोजगार मिलता है और उत्पादन भी उससे होता है। जब एक सामान जब एक सामान उत्पादन की अनेक फर्म लगी होती हैं तो उन सबको मिलकर हम कहते हैं उद्योग। जैसे कि बजाज ऑटोमोबाइल है, तो बजाज ऑटोमोबाइल के सेंटर अलग-अलग जगह पर हैं भारत में। एक सेंटर मान लीजिए गाजियाबाद में है, दूसरा सेंटर मान लीजिए इंदौर में है, तीसरा सेंटर मान लीजिए इनका इलाहाबाद के अंदर है, चौथा सेंटर आप मान लीजिए कि इनका नैनीताल के अंदर है। तो ये चार अलग-अलग जगह पर जो इनके उद्योग लगे हैं इन्हें हम कहते हैं फर्म, और ये फर्म मिलकर ही एक बड़े उद्योग का निर्माण करते हैं। तो जब भी किसी उद्योग में फर्म की बात होती है तो फर्म का मतलब होता है कि एक छोटी सी यूनिट वहां पे लगी हुई है और उस यूनिट को अगर आप बहुत सारे यूनिट को जोड़ दोगे तो हम कहेंगे कि वो क्या हो गया, उद्योग हो गया। तो उद्योग में छोटी-छोटी फर्म मिलके एक बहुत बड़ा उद्योग बनाती है। उदाहरण के लिए ऑटोमोबाइल सेक्टर मैंने यहाँ पे दे रखा है। ऑटोमोबाइल सेक्टर का मतलब है कि छोटे-छोटे ऑटोमोबाइल सेक्टर मिलकर एक बहुत बड़े उद्योग का निर्माण करते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा उद्योग क्या होता है, तो उद्योग आप बता दीजिएगा कि उद्योग का मतलब क्या होता है। अब बात करते हैं कि किस प्रकार भारत में उद्योगों की शुरुआत हुई। देखिए, जब हम आजाद नहीं थे, अर्थात अंग्रेज हमारे यहाँ पे काम करते थे या अंग्रेज के अधीन हम हुआ करते थे, तब की मैं आपको बात बता देता हूँ। सबसे पहले स्वतंत्रता के पश्चात तत्कालीन उद्योग मंत्री हमारे पहले कौन थे, तो इनका नाम आप याद रख लीजिएगा, इनका नाम है श्यामा प्रसाद मुखर्जी। ठीक है, और श्यामा प्रसाद मुखर्जी हमारे पहले उद्योग मंत्री थे, तो पहला प्रश्न यहीं से बन जाएगा।
और हमारी जो प्रथम औद्योगिक नीति आई, पॉलिसी आई कि उद्योगों को हम कैसे आगे बढ़ाएंगे, तो जो हमारी पहली औद्योगिक नीति आई थी वो आई थी 6 अप्रैल 1948 को, ठीक है। तो प्रथम औद्योगिक नीति कब आई ऐसा पूछेगा तो आप बता दीजिएगा कि प्रथम औद्योगिक नीति हमारी 6 अप्रैल 1948 को आई थी। आपके वर्ग तीन में जो चीजें इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताते चलूंगा। ये कंटेंट एमपीपीएससी का है, ठीक है, लेकिन इसके अंदर से बहुत सारी चीजें आपको सीधे सीधे पूछी जाएगी। क्यों पूछी जाएगी? क्योंकि आपके सिलेबस में उद्योग धंधे मेंशन है। आपसे पूछा जाएगा कोयला उद्योग कहाँ होता है, आपसे पूछा जाएगा एल्यूमिनियम उद्योग कहाँ होता है, आपसे पूछा जाएगा हथकरघा उद्योग कहाँ होता है, कालीन कहाँ बनती है, माचिसें कहाँ बनती है, ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। इस नीति के द्वारा सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र में बंटवारा किया गया तथा एक मिश्रित एवं नियंत्रित अर्थव्यवस्था की नींव रखी गई। अब देखिए, उद्योग दो प्रकार के हो सकते हैं। एक तो वे उद्योग हो सकते हैं जो सरकार स्वयं चलाए, तो उन उद्योगों को हम सार्वजनिक उद्योग कहते हैं। और एक वे उद्योग होते हैं जो प्राइवेट कंपनी चलाती है, जैसे अंबानी जी, टाटा जी, बिरला जी, ये जो लोग चलाते हैं इनको हम प्राइवेट उद्योग कहते हैं। तो हमारे यहाँ पे दो तरह के उद्योग है, एक होते हैं निजी उद्योग जिसमें प्राइवेट कंपनी होती है, और एक होते हैं सरकारी उद्योग जिन्हें हम सार्वजनिक उद्योग कहते हैं। सार्वजनिक उद्योग में सरकार की भागीदारी होती है और सरकार सारे के सारे काम करती है। 30 अप्रैल 1956 की यदि बात करें तो दूसरी औद्योगिक नीति हम लेकर आए। तो अभी तक हमने दो औद्योगिक नीति पढ़ी। नीति का मतलब होता है पॉलिसी, कि आगे का रोड मैप कैसा होगा, किस प्रकार से हम आगे बढ़ने वाले हैं। तो पहले जब हम आजाद हुए उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो आजाद होने के जस्ट बाद जब हमारी सरकारें आई तो सरकार ने पहला प्रयास किया कैसे उद्योगों को आगे बढ़ाया जाए। इसलिए उन्होंने 6 अप्रैल 1948 को पहली औद्योगिक नीति लाई। फिर हमने उस 1948 वाली नीति से बहुत टाइम तक काम किया। कब तक काम किया? जब तक हमारी नई सरकार का गठन नहीं हो जाता उन्नीस सौ इक्यावन में। और 1956 में आते आते जब हमने बहुत सारे स्टेट बना दिए, नए स्टेट बना दिए, आपने देखा होगा मध्य प्रदेश 1956 में बना, आपने और भी स्टेट्स के नाम सुने होंगे। तो जब हमने बहुत सारे स्टेट बना दिए तो हमको एक नई योजना या एक नई पॉलिसी पे काम करना था। इसलिए भारत सरकार ने क्या करा, तीस अप्रैल, 30 अप्रैल 1956 को नई औद्योगिक नीति लेकर आ गए। तो दो औद्योगिक नीति हमारी हो गई है, एक 1948 में पहली बार आई थी, दूसरी बार उसमें संशोधन किया गया और 1956 में उसको लागू किया गया। तो यह देश की दूसरी औद्योगिक नीति है। इससे क्या होगा कि भाई हम किस प्रकार उद्योगों को लेकर आगे बढ़ सकते हैं, उसमें पॉलिसी दे रखी है। उद्योगों को निजी और सार्वजनिक तथा संयुक्त क्षेत्रों में विभाजित किया गया। मैंने अभी दो प्रकार के उद्योग आपको बताए, तो मूलतः तीन प्रकार के उद्योग होते हैं। पहला उद्योग होता है सरकारी उद्योग, जिन्हें हम सार्वजनिक उद्योग कहते हैं, उसमें सरकार की भागीदारी होती है, समझ रहे हैं। दूसरा उद्योग जो होता है वो होता है प्राइवेट उद्योग, जिसे हम निजी उद्योग भी कहते हैं। और तीसरा ऐसा उद्योग होता है जिसमें 50% काम सरकार करती है, 50% काम प्राइवेट कंपनी करती है। तो ऐसे उद्योगों को हम संयुक्त उद्योग कहते हैं। संयुक्त मतलब मिलकर, ज्वाइंट उसमें हो गया, ठीक है। तो कुछ कंपनियां प्राइवेट काम कर रही हैं, उन्हें निजी उद्योग के श्रेणी में रखा जाता है। कुछ सरकारी लोग हैं वो काम कर रहे हैं, भारत सरकार स्वयं काम कर रही है, तो सरकारी उद्योग या सार्वजनिक उद्योग उन्हें कहते हैं। सार्वजनिक मतलब सबका, मतलब सरकारी।
और कुछ ऐसे उद्योग है जो संयुक्त हैं जिसमें दोनों मिलकर काम करते हैं। अब देखो, भारत में पहले जब हम उद्योगों की बात करते हैं तो भारत में पहले ज्यादातर उद्योग जो थे वो सरकार के हाथ में थे, सरकार जो कहती थी वो करना पड़ता था, प्राइवेट कंपनियां इतनी नहीं थी। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ कि हमने क्या करा, हमने उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर एक पॉलिसी लेकर आए और उस पॉलिसी को हमने नाम दिया क्या, उदारीकरण। हमने कहा कि भाई हम चीजों का उदारीकरण करेंगे, निजीकरण करेंगे और वैश्वीकरण करेंगे। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि सर जब हम आजाद हुए और आजादी से लगा के उन्नीस सौ इक्यानवे तक हमारे सारे उद्योग सरकार के कब्जे में थे, सरकार के हाथों में थे और सरकार चाहती थी वैसे ही नियम बनते थे। अब इससे क्या होगा? इससे एक सबसे बड़ी परेशानी ये होगी कि जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, जो उद्योगों में आना चाहते हैं, जो अपने सेक्टर लगाना चाहते हैं, वो लोग आगे नहीं आ पाएंगे। और उससे सबसे बड़ी समस्या क्या होगी? उससे सबसे बड़ी समस्या ये होगी कि सरकार का हस्तक्षेप ज्यादा होगा, तो सरकार के हस्तक्षेप की वजह से लोग आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अरे भाई, अंबानी जी को कोई यूनिट लगाना है और सरकार से वो परमिशन लेते हैं, सरकार परमिशन देने में दो महीने कर देती है। सरकार कहती है भाई लाइट का जो है आपका चार्ज, उसके लिए आपको अलग से परमिशन लेना पड़ेगी, आपको जमीन आवंटन हो रहा है तो इसके लिए आपको राजस्व विभाग से अलग परमिशन लेना पड़ेगी, आप जो है फायर सेफ्टी कर रहे हो तो आपको अ, अ, उस वाले डिपार्टमेंट से अलग परमिशन लेना पड़ेगी, आप अपनी यूनिट जंगल में लगा रहे हो तो आपको पर्यावरण विभाग से एनओसी लेनी पड़ेगी। इतने अलग अलग नियम और पूरी खिचड़ी पक गई। तो व्यक्ति क्या हो जाएगा, डिमोटिवेट हो जाएगा, भाई हमको नहीं लगाना, हम दूसरे देश में चले जाएंगे, हम दूसरे देश में लगा लेंगे। इस वजह से भी भारत में औद्योगिक विकास कम हो गया। तो आजादी के बाद से लगा के उन्नीस सौ इक्यानवे तक जब भारत में उद्योगों की बात की जाती है तो भारत के अंदर ऐसी चीजें आ रही हैं जिसकी वजह से हमें समझना होगा कि उद्योग धंधे धीरे धीरे आगे नहीं बढ़े और कम हो गए। तो फिर सरकार ने सोचा कि कैसे हम उद्योगों को आगे बढ़ाएं। तो सरकार ने कहा भैया हम नियमों को सरल कर देंगे, मतलब उदारीकरण कर देंगे, हम निजीकरण को बढ़ावा देंगे, हम प्राइवेट कंपनियों को आगे लेकर आएंगे, उनको छूट देंगे कि भैया आप हमारी जमीन पे लगाओ, आपको जमीन का पैसा नहीं देना पड़ेगा, आपको लाइट का बिल नहीं देना पड़ेगा। अब हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि भाई जब कोई यूनिट मान लीजिए बेंगलोर में लगेगी तो बेंगलोर के लोगों को रोजगार मिलेगा ना, और भारत के अंदर लगेगी तो भारत सरकार टैक्स लेगी, तो भारत सरकार का तो दोनों तरफ फायदा है। भाई भारत की जनता जो है, भारत के जो बेरोजगार लोग हैं वो क्या चाहते हैं, रोजगार मिले, और वो मांग किससे करते हैं, सरकार से कि भैया हमें रोजगार दो, है ना, और सरकार कह रही तुम पकौड़े तलो। अरे बात समझ में। तो सरकार चाहेगी कि अलग अलग जगह पर यूनिट्स लगे और उसके लिए हम कुछ भी करें। तो सरकार ने अपने नियमों को सरलीकरण कर दिया, अपने नियमों का उदार कर दिया। इसलिए हम कहते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे में उदारीकरण सरकार ने किया, वैश्वीकरण किया। सरकार ने कहा भाई हमारे ही देश के लोग काम करें जरूरी नहीं है, विदेशी कंपनी भी अगर भारत में आती है तो उनका स्वागत है, यही वैश्वीकरण है। तो भारत केवल एक देश नहीं है, भारत पूरे विश्व को एक परिवार मानता है। और अमेरिका की कोई कंपनी हमारे यहाँ पर आके फोन बना रही है तो हमें मंजूर है।
साउथ कोरिया की सैमसंग नामक कंपनी भारत में अपना उद्योग चला रही तो हमें मंजूर है। क्यों मंजूर है? क्योंकि जब सैमसंग हमारे यहाँ यूनिट लगाएगी तो हमको क्या मिलेगा? रोजगार मिलेगा। हमें क्या मिलेगा? टैक्स मिलेगा, हमारी सरकार को टैक्स मिलेगा। और जब चीजें भारत में उत्पादित होगी तो उनकी कीमत कम होगी भारत के लोगों के लिए। आ रही बात समझ? तो हमने क्या किया? उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। पूछा जाएगा कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया। क्या था ये तो बता दिया मैंने, सरल सी बात है, नियमों को सरल करना, प्राइवेटाइजेशन को बढ़ावा देना और उद्योग धंधों में विदेशी कंपनियों को बुलाना। सबसे पहले बात करते हैं लोहा इस्पात उद्योग की। भारत में लोहा का निर्माण कहाँ कहाँ पर होता है? तो देखिए शुरू करते हैं अपन लोहा इस्पात उद्योग। भारत के अंदर लोहा इस्पात उद्योग काफी मात्रा में होता है, लोहे से ही सारी की सारी चीजें हमारी बनी हुई है, इसीलिए हम इसको आधारभूत उद्योग भी कहते हैं। तो आपसे पूछा जाए आधारभूत उद्योग कौन सा होता है? लोह उद्योग आधारभूत उद्योग होता है, क्योंकि घर की सुई से लगा के बड़े बड़े जहाज तक लोहे से बनते हैं। सबसे पहले 1907 के अंदर एक कंपनी लगाई गई सर, और उसका नाम था जमशेदजी टाटा के द्वारा, Tata iron and steel company. Tata साहब अब नहीं रहे हैं, तो जमशेदजी टाटा के द्वारा इस कंपनी को लगाया गया था 1907 के अंदर। याद रखिएगा जमशेदपुर के अंदर आता है ये, झारखंड में आता है जमशेदपुर, और यहाँ पर 1907 में Tata iron and steel company लगाई गई थी। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया बनाया गया, ये भारत सरकार का उपक्रम है, और 1973 के अंदर स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया बनाया गया, जो आपके लोह उद्योग के लिए काम करता है। Durgapur, Bhilai, Rourkela, Bokaro, Burnpur, Salem, Visvesvaraya iron and steel प्लांटों के प्रबंधन की जिम्मेदारी steel authority of India limited को दे दी गई। अब भारत सरकार के बहुत सारे बड़े बड़े उद्योग लगे, तो अब इनको मैनेज कौन करेगा? तो इसके लिए इन्होंने क्या करा, एक यूनिट बना दी, एक संस्था बना दी, और उस संस्था का नाम क्या रख दिया इन्होंने? उन्होंने इस संस्था का नाम रख दिया SAIL, steel authority of India limited. और ये steel authority of India limited क्या काम करती थी? तो दुर्गापुर को संभालती थी, भिलाई को संभालती थी, राउरकेला को संभालती थी, बोकारो को संभालती थी, बर्नपुर, और ये जितने भी प्लांट लगे थे इन सबको संभालती थी। तो आपसे कुछ नहीं पूछेगा वो, आपसे ये पूछेगा कि बताओ Tata iron and steel company कब लगी, तो कह देना 1907 में। आपसे पूछे सेल की स्थापना कब हुई, तो आप कह देना 1973 में। ठीक है, इतना ही पूछेगा, इसको याद रख लीजिएगा। कोयला क्षेत्रों में स्थित लोह इस्पात के यंत्र हैं बर्नपुर, कुल्टी, दुर्गापुर और बोकारो। अब देखो जो आपका लोहा होता है उस लोह उद्योग में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कोयला। क्यों कोयला इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि लोह उद्योग आ रहा है, यानी कि लोहा जमीन से निकाल रहे हो, तो उस लोहे को जमीन से निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? उसे पिघलाना पड़ेगा। तो पिघलाने के लिए आप बड़े बड़े प्लांट कहाँ लगाओगे? एक तो जहाँ लोहा निकलेगा उसके पास लगा दो तो ज्यादा खर्चा नहीं आएगा ट्रक से। मान लीजिए यहाँ पे लोहा निकल रहा है, ठीक है, अब मान लो आप इस लोहे को बहुत दूर ले जाके यहाँ पे प्लांट लगा रहे हो, तो क्या ये आपका मुनाफा देगा? नहीं देगा। तो जहाँ पे लोहा निकल रहा है उसी के पास आप प्लांट लगा दो।
अब जरूरी ये है कि उस प्लांट में क्या आवश्यकता होगी। भाई लोहा निकल रहा है तो उसको पिघला के अलग अलग सांचों में डालना होगा। भाई लोहे का काम क्या होता है, उससे चद्दरें बनती हैं, लोहे से आपके सरिये बनते हैं, अलग अलग काम में लोहा यूज होता है, अलग अलग उसके इक्विपमेंट्स बनेंगे, तो उसके लिए उसको पिघलाना पड़ेगा। और जब आप उसको पिघलाओगे तो आपको चाहिए कोयला। तो जब भी कोई लोह उद्योग लगेगा तो वो कोयला क्षेत्र के समीप लगेगा, कोयला क्षेत्र जहां होगा उसके पास में लगाया जाएगा। तो या तो आप उद्योग को सेंटर में लगा दो कि इधर से कोयला भी आ जाए और इधर से लोहा भी आ जाए, तो दोनों तरफ से आपका खर्चा बच जाएगा। या फिर आप उद्योग को लोहे के पास लगा दो, या तो आप उद्योग को क्या लगा दो, लोहे के पास लगा दो, या फिर आप उद्योग को कोयले के पास लगा दो। तो इस प्रकार से हमारे यहाँ पे भारत के अंदर कोयला क्षेत्र और लोहा क्षेत्र बने हुए हैं। अब देखिए लोह इस्पात कारखानों की अवस्थिति यहाँ देख लेते हैं कि जो क्षेत्र कोयला के पास बने हुए हैं वो भारत में बर्नपुर, हीरापुर, कुल्टी है, दुर्गापुर और बोकारो है। ये बिल्कुल कोयला जहां से निकलता है उसके पास बनाए गए हैं। क्यों ऐसा हमने किया है? इसलिए हमने ऐसा किया है ताकि कोयला क्षेत्र के अंदर हम ये चीजों को बेहतर ढंग से कर पाए। ठीक है, एक मिनट रुकिएगा आप। चलिए आ रही बात समझ में? ठीक है, तो कोयला क्षेत्र के पास कौन कौन से हैं? बर्नपुर, हीरापुर, कुल्टी। ठीक है, लोह अयस्क के पास कौन कौन से हैं? भिलाई, भद्रावती, राउरकेला, विजयनगर और सेलम। ये किसके पास है? लोहे के पास। अभी मैंने बताया कि लोह इस्पात उद्योग के लिए कोयला भी जरूरी है, क्योंकि कोयले को, लोहे को पिघलाने के लिए कोयले की आवश्यकता हमको होती है। ठीक है, अब ऐसा भी कोई प्लांट है क्या जो दोनों के सेंटर में लगा हो, यानी कि इस तरफ से कोयला लिया हो, इस तरफ से आप लोहा लिया हो और बीच में सेंटर बना दो, तो ऐसा है जमशेदपुर। जमशेदपुर के पास कोयला भी है जो झारखंड से आ जाता है और वहीं पर लोहा भी मिलता है, यानी कि लोहा भी निकलता है, तो दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। अब ये सारी चीजें बन रही तो हमको कहीं ना कहीं जहाज से पहुंचाना पड़ेगी, तो हम उद्योगों को सामान्यतः वहां लगा देंगे जहां पे जहाज बड़ी आसानी से मिल जाए। तो भारत के जो तटीय इलाके हैं, इन तटीय इलाकों पर ही हम उद्योग लगाते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा चीजों को हम एक्सपोर्ट कर पाए। भाई हम लोहा बना रहे हैं, हम लोहे की चीजें बना रहे हैं, तो क्या हमारे देश के लिए बना रहे हैं या बाकी देशों के लिए भी बना रहे हैं? बाकी देशों के लिए भी बना रहे हैं। तो जब बाकी देशों के लिए बना रहे हैं तो हम बड़ी आसानी से उनको कैसे पहुंचा पाएंगे? जहाजों से। तो हम कुछ उद्योग ऐसी जगह पे लगा देते हैं जहां से विदेशों में एक्सपोर्ट होगा, तो हम समुद्री किनारे पर लगा देते हैं, और जब हम समुद्री किनारे पर लगा देंगे तो वहां से बड़ी आसानी से चला जाएगा। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका लोह इस्पात उद्योग। अब लोह इस्पात उद्योग में लोह अयस्क के क्षेत्र कहाँ के हैं? एक तो राउरकेला है, एक भद्रावती है, एक सेलम है तमिलनाडु में, और एक विजयनगर है। कोयला एवं लोह अयस्क ये वही है जो मैंने आपको अभी बताया था। ठीक है, अब बात करते हैं सूती कपड़ा के बारे में। अब देखो सूती कपड़ा के बारे में दो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है। भारत का काटोनीपोलिस कहा जाता है मुंबई को, वर्ग तीन में पूछा जाएगा। भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है अहमदाबाद को, पूर्व का बोस्टन कहा जाता है अहमदाबाद को, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है कोयम्बटूर को, और उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है कानपुर को। ये क्या है सर, मैनचेस्टर वगैरह क्या होता है? मैनचेस्टर एक शहर का नाम है जो सूती कपड़ा के लिए जाना जाता है। तो भारत के जो शहर सूती कपड़ा के लिए जाना जाएंगे उनको मैनचेस्टर कहेंगे। तो उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहेंगे? अहमदाबाद को। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहेंगे? दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहेंगे? कोयम्बटूर को। उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर। आ रही बात समझ में? देखो, भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद, उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर। आ रही बात समझ में? चल सूती कपड़ा की बात करते हैं। सूती कपड़ा उद्योग किस पर डिपेंड होगा? कपास पर। जहां क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में कपास की पैदावार ज्यादा होगी, जिस क्षेत्र में कपास की खेती ज्यादा होगी, वहां हमारा सूती कपड़ा उद्योग होता है। कृषि के क्षेत्र के बाद रोजगार प्रदान करने वाला दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है, यानी कि सीधे सूती कपड़ा में बहुत सारे लोग जॉब जॉब करते हैं। भारत में सूती कपड़ा वस्त्र उद्योग के विकास के निम्नलिखित मुख्य कारण हैं। भारत में कपास बहुत ज्यादा होता है, इसलिए भारत में सूती कपड़ा बहुत ज्यादा होता है। भाई कपास बनेगा, कपास से कपड़े बनेंगे। देश में इस उद्योग के लिए आवश्यक कुशल श्रमिक भी मिल जाते हैं, तो कुशल श्रमिक भी भारत में काफी मात्रा में मिल जाए। कुशल मतलब जो ये काम करना जानते हो सूती कपड़ा का, है ना। तो हर गांव में आपको देखने को मिल जाती हैं इस प्रकार की छोटे छोटे हथकरघा उद्योग। देश में इस उद्योग के लिए आवश्यक कुशल श्रमिक बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। और आपसे पूछा जाएगा कि सबसे पहले सूती कपड़ा का उद्योग या कारखाना कहाँ खोला गया, तो फोर्ट ग्लास्टर में खोला गया था अठारह सौ अठारह में। ठीक है, अठारह सौ अठारह में अंग्रेजों के समय में खोला गया था, लेकिन यह असफल रहा था। और दूसरा जो हमने खोला वो खोला अठारह सौ चौपन में, और ये हमने कावासाजी डाबर के द्वारा खोला गया था, और ये हमने मुंबई में खोला। तो दो उद्योग हमने खोले सूती कपड़ा के। पहला हमने खोला कहां पर? फोर्ट ग्लास्टर में, जो कि आता है पश्चिम बंगाल के कलकत्ता में, और दूसरा जो है हमने खोला आधुनिक कारखाना मुंबई में, जो अठारह सौ चौपन में खोला। अठारह सौ अठारह में पहला, अठारह सौ चौपन में दूसरा। ये जरूर याद रखेंगे, इधर की सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपके वर्ग तीन के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, फिर से एक बार देख लीजिए, कार्टोनोपोलिस एक शहर का नाम है जो सूती कपड़ा के लिए जाना जाता है, मुंबई। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद, पूर्व का बोस्टन अहमदाबाद, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर और उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर को कहा जाता है। वर्ग तीन में ऐसे सिंपल प्रश्न आपसे जरूर पूछे जाएंगे। ठीक है सर, चलिए सूती कपड़ा की राजधानी की बात करें तो सूती कपड़ा मुख्य रूप से आपके जो महाराष्ट्र वाला इलाका है और जो गुजरात वाला इलाका है यहाँ पर ज्यादा होता है। क्यों? क्योंकि काली मिट्टी का क्षेत्र है और काली मिट्टी के क्षेत्र में कपास बहुत होती है, तो जहां जहां पर कपास ज्यादा होगी वहां पे सूती कपड़ा उद्योग ऑब्वियसली बात है ज्यादा होगा। ठीक है, तो हमारी ज्योग्राफी ये बताती है कि जहां पर जिस क्षेत्र में जिस चीज की पैदावार ज्यादा होती है उस क्षेत्र में उसकी खेती ज्यादा होती है। तो महाराष्ट्र और गुजरात में कपास बहुत ज्यादा होता है, इसलिए ज्यादातर भारत में उद्योग धंधे सूती कपड़ा कहाँ बने हुए हैं?
महाराष्ट्र और गुजरात में। अच्छा, गुजरात इतना डेवलप राज्य क्यों है, महाराष्ट्र इतना डेवलप क्यों है, मध्य प्रदेश उतना डेवलप नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोस्टल एरिया है, यहाँ पे समुद्र है, तो भाई समुद्र जहाँ पे ज्यादा होगा वहां पे उद्योग धंधे ज्यादा होंगे, बड़े बड़े उद्योग लगेंगे और बड़ी आसानी से जहाजों के द्वारा आप माल को एक्सपोर्ट करोगे। जैसे सूरत है तो सूरत कपड़ा के लिए जाना जाता है, मुंबई है कपड़े के लिए जाना जाता है। भाई आपके यहाँ पे एक तो कपास भी बहुत हो रहा है, एक आप समुद्र के किनारे पर भी हो, और इन सब की वजह से आप कहीं ना कहीं आगे बढ़ जाओगे। भाई एक सिटी के अंदर किसी की दुकान हो, एक बेचारे की गांव के अंदर दुकान हो, फर्क तो पड़ेगा दुकान चलने में। भाई एक समुद्र के किनारे हो तो बड़ी आसानी से जहाज से आप माल एक्सपोर्ट कर सकते हो। वहीं बेचारा ग्वालियर वाला क्या करेगा, क्या उसको जहाज मिलेगा? नहीं मिलेगा, क्योंकि पानी नहीं है। तो उसको पहले ट्रक से ले जाना पड़ेगा कहीं पर, और फिर दूसरे को किराया देके फिर वो अपना सामान पहुंचाएगा। तो जहां पर कपास ज्यादा होता है वहां पे सूती कपड़ा ठीक ठाक मात्रा में होता है। तमिलनाडु देश में सर्वाधिक सूती कपड़ा मिले हैं, याद रखिएगा। कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है, जबकि अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। मैनचेस्टर एक शहर का नाम है और उसी मैनचेस्टर शहर के नाम पे इन शहरों को भी कहा जाता है। सूती वस्त्र उत्पादन गुजरात, महाराष्ट्र और तेलंगाना अग्रणी राज्य हैं। सबसे ज्यादा सूती कपड़ा गुजरात में होता है, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र में होता है, तीसरे नंबर पे तेलंगाना में होता है, जबकि सर्वाधिक सूती मिले तमिलनाडु के अंदर है। कानपुर उत्तर प्रदेश सूती वस्त्र उद्योग का बड़ा केंद्र है। मैंने मैप के अंदर ऊपर आपको दिखाया है, इस मैप के अंदर अगर आप जाओगे तो इसमें आपको सारे शहर दिख जाएंगे। इधर पटना भी सूती कपड़ा के लिए जाना जाता है, मुर्शिदाबाद भी जाना जाता है, और इधर जाओगे तो ऊपर आपका ये धारीवाल, फगवाड़ा, लुधियाना, पानीपत, मोदीनगर, ठीक है, फरीदाबाद, अमृतसर, फिरोजपुर, ये सारे के सारे भी सूती कपड़ा के लिए जाने जाते हैं। मध्य प्रदेश में ग्वालियर, देवास, इंदौर, है ना, इधर जाओगे नीचे तो नागपुर, ये सारे के सारे जो हैं आपके सूती कपड़ा के अलग अलग सेंटर हैं और भारत में इन इन क्षेत्रों में सूती कपड़ा के मिले आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो ये तो हो गई सूती कपड़ा की बात। अब हम बात कर लेते हैं कागज उद्योग की। कागज आपके बहुत काम में आता है। एक तो पेपर जो आप पढ़ते हैं न्यूज़पेपर, उसमें भी काम में आता है, एक पैसा आपका जो छपता है वहां पर भी काम में आता है, और हर काम में कागज उपयोग में आता है। आपकी जो कॉपी होती है, रजिस्टर होते हैं, उसमें भी कागज उद्योग होता है। तो देखते हैं भारत में कहाँ कहाँ पर कागज उद्योग है और कौन कौन से कागज उद्योग भारत में काफी फेमस है। देखिए सर, इस उद्योग में कच्चे माल के रूप में सेलुलोज, लुगदी, मुलायम लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। तो लकड़ी वगैरह का प्रयोग करके, रद्दी चीजों का प्रयोग करके हम कागज को बनाते हैं। भारत में कागज का निर्माण सबसे अधिक बांस का प्रयोग किया जाता है। बांस एक प्रकार की घास होती है, याद रखिएगा, बांस एक पेड़ नहीं होता है, बांस एक घास होती है। 1832 में पहला आधुनिक पेपर कारखाना बनाया गया था श्रीरामपुर में, जो कि बंगाल में आता है। तो पहला आधुनिक कारखाना बंगाल में बना था और पहला आपका सूती कपड़ा मिल भी कहां पे बनी थी? बंगाल में। 1914 में पेपर बनाने में बांस का प्रयोग तेजी से होने लगा। मध्य प्रदेश का ये नेपानगर अखबारी कागज मिल याद रखिएगा। अखबार यानी कि जो न्यूज़पेपर आता है उसका जो कागज होता है, जैसे दैनिक भास्कर आप पढ़ते हो तो उसका जो कागज होता है मुलायम वाला, वो नेपानगर में बनता है। ठीक है, नेपानगर बुरहानपुर के अंदर आता है, मध्य प्रदेश का एक प्रसिद्ध इलाका है। होशंगाबाद नोटों के मुद्रा के लिए कागज तैयार किया जाता है और महाराष्ट्र में देश की सबसे बड़ी कागज की मिल है। तो होशंगाबाद में जो पेपर बनता है वो नोट के लिए बनता है, आपका नोट गांधी जी वाला जहां छपता है वो छपता है देवास में, लेकिन उस देवास में कागज कहां से आता है, तो वो आता है होशंगाबाद में। तो सिक्योरिटी पेपर मिल भारत में होशंगाबाद में स्थित है, जबकि नोट प्रेस भारत के देवास में है। अखबारी कागज का कारखाना भारत के मध्य प्रदेश के नेपानगर वाले इलाके में है और भारत की सबसे बड़ी पेपर मिल महाराष्ट्र में है। याद रखिएगा, भारत की सबसे बड़ी मिल कहां पर है, महाराष्ट्र में है। ठीक है, अब बात करते हैं जूट उद्योग की। देखिए प्यारे दोस्तों, जूट उद्योग जो है ये कपास की तरह दिखता है, इसे गोल्डन फाइबर कहते हैं और सबसे पहले इसका कारखाना 1855 में हुगली नदी के किनारे पर लगाया गया था। जब हम बात करते हैं आपके जूट उद्योग की, तो आपको याद रखना है कि आपका जो पूरा का पूरा इलाका है बंगाल वाला, यहाँ पर एक नदी फ्लो करती है जिसका नाम है हुगली। इस हुगली नदी के चारों ओर आपको जो उद्योग मिलते हैं वो जूट उद्योग मिलते हैं। तो हुगली नदी के चारों ओर जो उद्योग मिलते हैं कौन से उद्योग है, जूट उद्योग। भारत का विश्व में कौन सा स्थान है जूट उद्योग में, तो भारत का विश्व में पहला स्थान है जूट उद्योग में और भारत में कुल सर्वाधिक उत्पादन पश्चिम बंगाल में होता है। तो जूट का सर्वाधिक जो उत्पादन होता है भारत में पश्चिम बंगाल में होता है। तो जूट के बारे में इतनी सी बात याद रखना, कैसे गोल्डन फाइबर कहते हैं। भारत में हुगली नदी के किनारे पर यह उद्योग होता है। सीमेंट उद्योग की बात करते हैं। सीमेंट उद्योग आधारभूत उद्योग है और यह पोर्टलैंड सीमेंट बनाता है। सीमेंट उद्योग के लिए विंध्य क्रम की जो चट्टानें होती हैं उसमें आपका यह मिलता है। तो सीमेंट बनाने के लिए चूना पत्थर ज्यादा होना चाहिए, तो जिस भी क्षेत्र में चूना पत्थर ज्यादा मिलेगा वहां पर सीमेंट उद्योग बनेगा। तो भारत में सर्वाधिक जो सीमेंट बनती है वो आंध्र प्रदेश के अंदर बनती है और आपने एक सीमेंट का नाम भी सुना होगा, कोरोमंडल। ये कोरोमंडल सीमेंट यहीं का है। आंध्र प्रदेश का सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक राज्य है और दूसरे नंबर पर राजस्थान, तमिलनाडु, गुजरात, कर्नाटक में भी सीमेंट का उत्पादन होता है। लेकिन सबसे ज्यादा जो सीमेंट का उत्पादन होता है वो कहाँ होता है, आंध्र प्रदेश के अंदर होता है। चीन के बाद भारत सीमेंट उत्पादन का दूसरा सबसे बड़ा देश है। तो चाइना प्रथम स्थान पर आता है और सेकेंड नंबर पे आता है आपका भारत। देखो, जब आपसे कोई देश पूछे कि ये पहले पे है दूसरे पे है, तो सामान्यतः ज्यादातर जितनी भी चीजें हैं, चाहे वो फसल हो चाहे वो उद्योग हो, सब में चाइना बहुत आगे है। इसलिए अगर आपको प्रश्न का उत्तर नहीं भी पता हो तो आप चाइना लगाएं। ठीक है, ये जो क्लासेस हमारी चल रही हैं ये हम वर्ग तीन के लिए कंप्लीट कर रहे हैं, पर्यावरण अध्ययन सिलेबस को कंप्लीट कर रहे हैं। प्यारे दोस्तों, आप मेरे साथ बने रहें और मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स भी करवाऊंगा।
एक मैराथन सीरीज ले लूंगा। मैराथन सीरीज के अंदर बहुत सारे प्रश्न पर्यावरण के अभी तक के जितने भी टेट ने पूछे गए, चाहे वो बिहार टेट हो अभी जो हुआ था, चाहे वो उत्तर प्रदेश का टेट हो, कहीं भी टेट में प्राथमिक शिक्षक के लिए जो प्रश्न पूछे गए उन सबकी प्रैक्टिस मैं आपको करवाने वाला हूँ। बस आप मेरे साथ बने रहें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं चीनी उद्योग की। चीनी आप सब खाते हो चाय के साथ, तो सबसे पहले बात करेंगे गन्ने का। गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन होता है आपके उत्तर प्रदेश में। गन्ने का सर्वाधिक प्रति हेक्टेयर उत्पादन करने वाला राज्य तमिलनाडु। दोनों चीजें अलग अलग हैं। जैसे कि एक हेक्टेयर जमीन है तो एक हेक्टेयर में ज्यादा उत्पादन कौन करता है? तमिलनाडु। लेकिन अगर टोटल ओवरऑल देखा जाए तो भारत में ओवरऑल उत्पादन उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा होता है। सर्वाधिक चीनी कारखाने आपको महाराष्ट्र में मिलेंगे। जरूरी नहीं कि जहां गन्ना ज्यादा होता है वहां कारखाने भी ज्यादा होंगे। भाई उत्तर प्रदेश में गन्ना बहुत होता है, लेकिन कारखाने ज्यादा कहाँ है? महाराष्ट्र में। क्यों? क्योंकि कारखाने ऐसी जगह पे हम लगाएंगे मेरे भाई जहां पे हमको समुद्र मिल जाएगा, और महाराष्ट्र में क्या है? समुद्र है, तो कारखाने से हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं, है ना। तो भारत में सर्वाधिक चीनी उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश और आपका सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र है। तो महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा मिले हैं, जबकि उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा गन्ना होता है, ठीक है। चीन उद्योग की बात करें तो कृषि आधारित उद्योग है जो भारत में गन्ने की खेती पर निर्भर है, और भारत में जलवायु, भारत की जो जलवायु है गन्ने पर आधारित है, यानी कि भारत की जो जलवायु है वो गन्ने के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और मैदानी क्षेत्रों की बात करें तो कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र जैसे बड़े पैमानों पर कृषि होती है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया सर? चीनी उद्योग हो गया। चीनी उद्योग में कुछ भी याद नहीं करना है। भारत में बहुत सारी जगह पर चीनी के बड़े बड़े कारखाने लगे हुए हैं, पूरे भारत में लगभग चीनी के कारखाने आपको मिल जाएंगे। अब बात करते हैं उर्वरक उद्योग की। रासायनिक उर्वरक कच्चे माल के तौर पर नेप्था, कोक, सल्फ्यूरिक अम्ल, अमोनियम सल्फेट, प्राकृतिक गैस, राख फास्फेट की बात कर रहे हैं। अब उर्वरक का मतलब होता है जहां आपकी खाद बनती है। तो भारत में खाद कहां कहां बनती है? भारत में पहला उर्वरक कारखाना 1906 में लगाया गया था और ये लगाया गया था रानीपेट में, तमिलनाडु के अंदर। उन्नीस सौ इक्यावन में सिंदरी झारखंड के अंदर दूसरा कारखाना लगाया गया। तो आपसे पूछा जाएगा कि उर्वरक के लिए सबसे इंपॉर्टेंट भारत का कारखाना कहां पर है, तो सिंदरी में है और ये आता है झारखंड में। भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा उर्वरक उपभोक्ता है और यहाँ पे उर्वरक का सबसे ज्यादा क्या होता है, यूज होता है। उपभोक्ता का मतलब होता है कि भाई खाद का सबसे ज्यादा उपयोग हमारे खेतों में किया जाता है भारत में, तो दूसरा सबसे ज्यादा उपभोक्ता है। पहला कौन है? तो पहला आपका चाइना है, ठीक है, याद रखेंगे। उर्वरक उत्पादन की बात करें तो हमारे जो राज्य हैं उसमें गुजरात में उर्वरक का उत्पादन, उर्वरक तो समझते हो ना, खाद की बात हो रही है, जो आप खेतों में खाद डालते हो ना उसकी, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि बहुत सारे बच्चों को पता नहीं चलता है, इसलिए बताना पड़ता है। तो जो समझदार है उनको तो पता ही चल गया होगा। उर्वरक मतलब गुजरात में सबसे ज्यादा, तमिलनाडु में और उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो ये आपका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं जलयान उद्योग की। जलयान उद्योग का मतलब होता है जहां पे जहाज बनते हैं। तो जहाज कहां कहां पे बनते हैं? तो प्रथम कारखाना जहाज बनाने का उन्नीस सौ इकतालीस में विशाखापट्टनम में खोला गया था, इतना सा आप याद कर लीजिएगा। और भारत में उन्नीस सौ बावन में अधिग्रहण करके इसका नाम हिंदुस्तान शिपयार्ड कर दिया गया। तो भारत में शिपयार्ड बनते हैं, बड़े बड़े जहाज जो आप देखते हो, कंटेनर जो आप देखते हो पानी के अंदर, वो सब भारत में अंदर के अंदर उसका निर्माण किया जाता है। ठीक है, अब ये कुछ कंपनियां हैं, जैसे टिस्को है तो ये कोरबा में है, है ना, टिस्को एल्यूमिनियम उद्योग है ये। नालको है, ये भी दामनजोड़ी में मिलेगा, उड़ीसा में नालको। हिंडाल्को आपको मिलेगा रेणुकूट में, उत्तर प्रदेश में आता है, और मालको आपको मिलेगा चेन्नई में। ये एल्यूमिनियम के उद्योग हैं बड़े बड़े, जो अलग अलग क्षेत्रों में लगे हुए हैं। इनके नाम से आप इनको याद रख सकते हो, टिस्को, नालको, हिंडाल्को और मालको, ये सब एल्यूमिनियम के संयंत्र हैं। अब देखो आपके वर्ग तीन में क्या पूछा जा सकता है। वर्ग तीन के लिए इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे फैक्ट। पश्मीना ऊन जो होता है वो बकरी से प्राप्त होता है, याद रखना। अंगोरा ऊन की प्राप्ति खरगोश से होती है, अंगोरा जो खरगोश के बाल होते हैं उससे अंगोरा ऊन बनता है। भारत में प्रथम आधुनिक ऊन का कारखाना कहाँ खोला गया था? कानपुर में खोला गया था। भारत में प्रथम पश्मीना शाल बकरी, अंगोरा ऊन खरगोश से मिलता है। भारत का प्रथम आधुनिक कारखाना कहाँ खोला गया था? कानपुर में। ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य राजस्थान है। रेशम का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला कर्नाटक है, ये याद करते चलेंगे। जूट का सर्वाधिक उत्पादन पश्चिम बंगाल में होता है, जूट का सर्वाधिक उत्पादन पश्चिम बंगाल में। और केंद्रीय रेशम अनुसंधान प्रशिक्षण संस्थान अवस्थित है मैसूर बुरहानपुर में, ठीक है, बहरामपुर में, बुरहानपुर नहीं बहरामपुर। तो ये आपके उद्योग धंधों से संबंधित क्लासेस थी। आपके सिलेबस के अंदर अगर आप जाके देखोगे तो आपको पर्यावरण अध्ययन मिलेगा और पर्यावरण के अंतर्गत आपको उद्योग और धंधे भी मिलेंगे, व्यवसाय भी मिलेंगे। तो उद्योग धंधे की हमने बात कर ली। नेक्स्ट क्लास में हम निवास स्थान की बात करेंगे कि इग्लू में कौन रहता है, पत्थरों के घर में कौन रहता है, है ना, जंगली पशु काई में रहते हैं। ये सारा सिलेबस आपके अंदर दे रखा है। पुनः मैं आपको बता दूं, वर्ग तीन के क्लासेस है हमारी, इसके अंदर हम संपूर्ण वर्ग तीन की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट आपके साथ करने वाले हैं। पहली सेशन या पहला जो हमारा टॉपिक रहा है वो पर्यावरण अध्ययन रहा है। तो मैं जैसे ही पर्यावरण अध्ययन की इन क्लासेस को खत्म करूंगा, मैं सीडीपी को भी शुरू करूंगा और मैं आपको पूरा विश्वास दिलाता हूं कि हम इन सेशंस के माध्यम से वर्ग तीन पात्रता परीक्षा के संपूर्ण कोर्स को एग्जाम के 10-15 दिन पहले ही खत्म कर देंगे और आपको फिर लगातार मैराथन क्लासेस के माध्यम से रिवीजन करवाते रहेंगे। ठीक है, आप सब ये चीजें ध्यान में रखें कि वर्ग तीन पात्रता परीक्षा के अंदर अब केवल डीएड वाले अभ्यर्थी शामिल हैं, तो आप थोड़ा सा अगर मेहनत करोगे तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे। ठीक है, आपको 75 मार्क्स लाना है अगर आप एससी एसटी ओबीसी में आते हो, और अगर आप जनरल में आते हो तो 90 मार्क्स लाना। बड़ा आसान काम है और आ सकते हैं नंबर। आप कहोगे सर आप कैसे कह रहे हो, तो मैं वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन तीनों ही पात्रता परीक्षा पास हूँ, आपके सामने बैठा हूँ। ठीक है, तो ये थोड़ी सी चीजें आप ध्यान रखें। सी टेट भी मैंने क्वालिफाई किया है, दोनों पेपर क्वालिफाइड किए हैं। तो मैं टीचिंग जो लाइन है या आपके जो टीचिंग एग्जाम्स होते हैं उनका ठीक ठाक अनुभव रखता हूँ और इन चीज़ों को मैं लगातार पढ़ा भी रहा हूँ। आप ऑफिशियल चैनल perfectionacademy पर मुझे देखते भी होंगे और अगर कोई नहीं देखता है तो वहाँ पर भी मुझे आप देख सकते हैं। मैं एक बहुत बड़े चैनल के साथ जुड़ा हुआ हूँ, वो भी मेरा अपना चैनल है perfectionacademy, वहाँ पर भी आप मुझे देख सकते हैं। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद। नेक्स्ट सेशन में हम मिलेंगे जिसमें हम निवास स्थान की बात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों आपका। शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा अपने सारे मित्रों के साथ। ठीक है।